यदि आप कश्मीर घुमने की योजना बना रहे हैं तो आप यह जरूर प्लान कर रहे होंगे कि कश्मीर में सोनमर्ग देखने जरूर जाएंगे यदि आप सोन मर्ग देखना चाहते हैं तो हम आपको इस वीडियो में सोन मर्ग से जुड़ी सारी जानकारी विस्तार से देंगे परनतु उससे पहले ज़रूर है कि आप कश्मीर यात्रा से जुड़ी हर छोटी से छोटी जानकारी इस वीडियो से प्राप्त कर लें ताकि आपकी यात्रा में कोई परिशानी ना आए चारो ओर से मुगल गार्डन से घिरिये और इसमें हाउस बोट इस्तिते तता शिकारे चलते हैं गोर्तलब है कि श्री नगर सडक मार के जरिये पूरे दे से जुड़ा हुआ है श्री नगर बस के जरिये आसानी से पहुचा जा सकता है श्री नगर तक दिल्ली पंजाब हरेना आदि कई शहरों से सीधी बस सेवा है इसके लावा जम्मू शहर से भी सीधी बस सेवा श्री नगर के लिए सडक के रास्ते अगर आप श्री नगर जा रहे हैं तो आपको जम्मू होकर ही जाना होगा श्रिनगर दिल्ली से लगबक 859 किलोमेटर दूरे तथा दिल्ली से श्रिनगर का बस का किराया लगबक 1250 रुपे है तथा 18-19 गंटे का समय यादरा में लगता है इसी परकार जम्मू से श्रिनगर 206 किलोमेटर दूरे तथा बस का किराया 230 रुपे है बस दोरा जम्मू से श्रीनगर पहुशने में लगबग 7.5-8 गंटे का समय लगता है। सड़क मार्ग से श्रीनगर जाने में हाला कि समय ज़्यादा लगता है। लेकिन रास्ते में मिलने वाली प्राकरतिक खुबसूरती आपकी सारी ठकान मिटा देती है। ऐसी अद्विती प्राकरतिक खुबसूरती का लुट्फ आप हवय यातर में नहीं उठा पाएंगे। आप जम्मू तक ट्रेन से भी आ सकते हैं। परन्तु जम्मू से श्रीनगर आपको बस या टेक्सी से ही जाना पड़ेगा क्योंकि श्रीनगर तक रेल सेवा नहीं है। श्रीनगर बस स् श्रीनगर पहुशना थोड़ा सा महेंगा जरूर है। लेकिन सबसे बेस्ट तरीका यही है। श्रीनगर तक भारत के लगबग हर बड़े शेहर से उड़ान सेवा उपलब दे। एरोपलेन के जरिये दिल्ली से नौन स्टाप फ्लाइट से श्रीनगर पहुशने में करीब और भी कम हो जाएगा। एरोपलेन से जाने में आपका भहुत सारा समय बचता है और रास्ते में कोई परिशानी भी नहीं होती। यदि आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो हमारा आपको सजेशन ही कि आप फ्लाइट के द्वारा ही श्रीनगर जाईए। एर एशिया, एपोर्ट पर नहीं मिलेगी। श्रीनगर एरपोर्ट से श्रीनगर सीटी अत्वा डल जील तक का टेक्सी का किराया 700-800 रुप है। आप यहां किराया कम करने के लिए बारगें नहीं कर सकते क्योंकि यहां टेक्सी यूनियन है तथा टेक्सी वालों की मोनोपोली है। शाहिदि कोई यसा परेटक होगा जो श्रीनगर की डलजील के हाउसबोट में कुछ समय ना बिताना चाहए आप हाउसबोट को एक दिन के लिए आनलाइन बुक कर सकते हैं अत्वा श्रीनगर पहुँचने के बाद आप डल जिल पर जाकर सीधे हाउसबोट बुक कर सकते हैं हाउसबोट का एक दिन का किराया 700 रुपे से लेकर 2000 रुपे तक होता है कुछ लगजरी हाउसबोट का एक दिन का किराया 5000 रुपे तक भी होता है आप अपने बजट के अनुसार houseboat चुन सकते हैं यदि आप online houseboat बुक करते हैं तो आपको किराया बहुत कम पड़ेगा क्योंकि online sites बहुत भारी discount देती हैं आप श्रीनेगर में पहले दिन होटल की बजावे houseboat ही बुक करें houseboat पर आपको breakfast, lunch तता dinner की भी सुविधा मिलेगी परन्तो आप houseboat पर केवल breakfast का ही package ले क्योंकि houseboat का खाना ज्यादा अच्छा तता हाईजिनिक नहीं होता है डल जिल के किनारे कई अच्छे वेज तचा नॉन वेज रेस्टोडेंट है आप houseboat की बजाए वहाँ lunch या dinner करें houseboat पर चेक इन करने के बाद आप houseboat पर चाय अत्वा कॉफी के साथ डल जिल को निहार सकते हैं तता houseboat पर घूम सकते हैं शाम को आप डल लेक में शिकारा राइट का आनन ले सकते हैं शिकारा छोटी नाव के समान होते हैं एक घंटे की शिकारा राइट की कॉस्ट साड़े 500 रुपे होती है यदि आप दो घंटे शिकारे पर घूमते हैं तो कॉस्ट 800 रुपे होती है यह कॉस्ट पूरे शिकारे की होती है एक शिकारे पर अधिक्तम चार लोग बेट सकते हैं यदि आप चार से ज़्यादा सदस हैं तो आपको दो शिकारे के राय पर लेने होंगे शिकारा आपको हाउस बोट से पिक करेंगे तथा वापस आपके हाउस बोट पर ही डॉप करेंगे इसमें कोई दोमत नहीं है कि शिकारा पर डल जिल की सेर आपको पूरे जीवन पर याद रहीगी आप हाउस बोट के अलावब शिकारा राइड डल जिल के किनारे से भी ले सकते हैं सेकड़ो शिकारे टूरिस्ट के उंतजार में डल जिल के किनारे पर खड़े रहेते हैं शिकारा राइड के बाद आप रादा की रसोई अत्वा विशाल, वेशनो, भोजनाले पर डिनर कर सकते हैं यह दोनों रिस्टोरेंट वेजिटेरियन हैं खाना बहुत स्वाधिस्ट है तता रेट भी रिजनेबल है यह रिस्टोरेंट डल जिल में हाउस बोट की श्रंखला के पास इस्तित है रात में आप हाउस बोट से श्रिनगर की खुबसूरती नहारें उसके बाद आप हाउस बोट में रेस्ट करें इस प्रकार आपका खुबसूरत कश्मीर में पहला दिन समाप्त होता है दूसरे दिन आप सुभा हाउस बोट पर ब्रिकफास्ट करें तथा अपना सामन पेक करें, तथा पहलगाओं के लिए प्रस्थान करें, हाउस बोट से आप नाव के द्वारा किनारे पर आएं, तथा किनारे पर सेकड़ो टेक्सी खड़ी रहती हैं, उनमें से एक कोआ पहलगाओं जाने के लिए बुक करें, श्रिनगर से पहलगाओं की दूरी लगभग 152 किलोमेटर है तता टेक्सी का किराया 2500 रूपे है टेक्सी वाला आपको रास्ते में कई खुबसूरत साइट्स जैसे की अवंतिपूर रुइंस दिखाता हुआ ले जाएगा अवंतिपूर रुइंस ग्यारो सो साल पुराना राजा अवंति वर्मन द्वारा निर्मीद भगवान विश्नु का मंदिर है हाला कि यह मंदिर टूट फूट गया है परन्तु फिर भी देखने लायक है पहलगाओं पहुँचने में आपको पांच घंडे का समय लगेगा इसलिए आप रास्ते में किसी अच्छे धाबे पर लंच कर लें आपकी टेक्सी का ड्राइवर आपको इस मामले में गाइड कर देगा यदि आप श्रिनगर से 10 बजे सुबह पहलगाओं के लिए निकलते हैं तो आप रुकते रुकते तथा सुन्दरता का आनद लेते हुए भी जाएंगे तो भी आप 3-3.30 बजे तक आराम से पहलगाओं पहुच जाएंगे यदि आपने पहले से होटल बुक कर रखा है तो आप महाँ जाएं यदि आपने आनलाइन होटल बुक नहीं किया है तो टेक्सी वाले की मदद से अपने बजट के हिसाब से 800 रुपे से 2000 रुपे पर डे का होटल बुक कर सकते हैं इसके बाद आप पेमेंट देकर टेक्सी वाले को छोड़ दे तता होटल में चेक-इन करें शाम की चाई या कोफी आप होटल के बाहर लान में बरफिले पहाडों को देखते हुए पीए यदि आपका मन करें तो आप होटल से बाहर वेली में टहलाएं इसके बाद रात का खाना आप होटल में ही खाएं तता रात में आराम करें इस प्रकार आपका मेजिस्टिक कश्मीर में दूसरा दिन समापत होता है तीसरे दिन सुभर पहल गाओं में अपने होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद आप होटल से ही चंदनवारी, बेथवा वेली तथा अरू वेली लिए टेक्सी बुक कर सकते हैं इन तीनों स्पोर्ट को गुमाने का टेक्सी का किराया पंद्रा सो रुपे से आठा सो रुपे के बीच है पहल गाओं से चंदनवारी केवल पंद्रा किलमेटर दूर है चंदनवारी एक बहुती खुबसरत स्पोर्ट है जहां से उंचे पहाड, जूमते पेड और रंग बिरंगे फूल दिखते हैं यदि आप यहां अप्रिल से अक्टूबर के महीने में आते हैं तो आपको वास्तों में लगेगा कि आप जन्नत में आ गए हैं आप यहीं इस्तित किसी ढाबे पर लंच करें इसके बाद आप बेताब वेली जाएं 1983 में एक बॉलिवूड रॉमांटिक फिल्म आई थी जिसमें सनी देवल और अमरिता सिंग एक साथ नजराये थे उस फिल्म की शूटिंग इसी घाटी में हुई थी इस फिल्म के नाम पर ही इस घाटी का नाम बेताब वेली रखा गया है नर्म घास के मेदान और हसीन पहाड़ियों से घिरी यह घाटी पहलगाओ और चंदनवाडी के भी चिस्तिते जहां से एक मारग अमरनात मंदिर को भी जाता है यह एक खुबसुरत और बेहद आकरशक घाटी जो हरे भरे घास के मेदान और बरफिली चोटियों से घिरी हुई है चंदनवाडी से लोटते समय आप बेताब वेली में घुमे बेताब वेली के बाद आप आरू वेली जाईएगा आरू वेली एक महतपूर्ण परेटक स्थले इस वेली के बीचो बीच एक नदी है जिसके किनारे आरू गाउं बसा हुआ है यहां आप हर्स राइडिंग ट्रेकिंग आदी कर सकते हैं इस वेली में आकर आपको स्विट्जर लेंड जैसा अनुबह होगा तथा आपका मन इस वेली से वापस जाने का ही नहीं होगा आपका मन करेगा कि आप इसी गाउं में बस जाएं आरू वेली में आपको चाई नैश्टी की दुकाने भी मिल जाएंगी आरू वेली के बाद आप पहल गाउं गोमते हुए अपनी होटल में आ जाएं तथा रात का डिनर अपनी होटल में ही करें चोथे दिन आप होटल में ब्रिकफास्ट करके गुलमर्ग के लिए निकलें पहलगाओं से गुलमर्ग की दूरी 140 किलोमेटर है तथा पहलगाओं से गुलमर्ग पहुँचने में 4 से 4.5 घंटे का समय लगता है आपको आपकी होटल से ही गुलमर्ग के लिए टेक्सी मिल जाएगी होटल वाले ततकाल टेक्सी पुला देते हैं टेक्सी का किराया 2500 से 3000 रुपे के बीच होता है आप बारगेन करके टेक्सी का किराया कम भी करा सकते हैं यदि आप सुबह 10 बजे भी पहलगाव से गुलमर्ग के लिए निकलते हैं तो आप 30 बजे तक गुलमर्ग पहुँच जाएंगे आप चाहें तो रास्ते में लंच भी कर सकते हैं या आप गुलमर्ग पहुँचकर अपनी होटल में लंच कर सकते हैं यदि आपने गुलमर्ग के लिए आनलाइन होटल बुक की है तो वह आपको बहुत सस्ती पड़ेगी परन्तु गुलमर्ग पहुँचकर यदि आप होटल सर्च करते हैं तो होटल वाले बहुत ज़्यादा रेड बताएंगे जो तीन हजार से चार हजार रुपे तक भी हो सकता है जबकि आनलाइन बुक करने पर उसी होटल में आपको पंदरा सो रुपे में रुम मिल जाएगा पूरे कश्मीर में सबसे ज़्यादा महंगे होटल गुलमर्ग में ही है इसलिए यहां के होटल आनलाईन ही बुक करें अनित्था ये होटल वाले आपको लूट लेंगे गुलमर्ग में होटल में चेक इन करने के बाद आप होटल के बाहर प्रकरती की गोद में चाई नाशते का आनंद ले तदा कुछ देर होटल के बाहर पेधली गुलमर्ग घुमाए रात में होटल में डिनर करके सो जाएं इस प्रकार आपका कश्मीर में चोथा दिन समपत होत गंडोला राइड केते हैं। आप पोनी, अर्थात घोड़े पर बेट कर गंडोला राइड के टिकेट काउंटर अर्थात स्टार्टिंग पाइंट तक भी जा सकते हैं। गंडोलराइट के दो फेज होते हैं पहला फेज गुलमर्ग से कुंगदूर का होता है इसका किराया 740 रुपए है इसके किराया 950 रुपए होता है यहां किराया आने तता जाने दोनों और का मिला कर होता है यहां कुल 100 केबल कार हैं एक केबल कार 6 लोगों को ले जाती है केबल कार पहले फेज में अर्थात कुंगदूर तक 2600 मिटर की उंचाई तक ले जाती है इसमें 9 मिनट का समय लगता है यदि आप सेकंड फेज अर्थात अपरवाद तक जाना चाहते हैं तो केबल कार आपको 3747 मिटर तक उपर ले जाती है यहां पहुँचने में लगबग 12 मिनट लगते हैं गंडोला राइट से फेज वन या फेज टू पर उतर कर स्नो एक्टिविटीज को इंजॉई किया जा सकता है अब परिटो के मन में यह सवाल उठता है कि फेज वन पर जाएं या फेज टू पर यदि आप अपरेल मई तथा जून में गुलमर गाते हैं तो ही आपको फेज टू तक जाना चाहिए क्योंकि इन तीन महिनों में फेज टू पर ही बर्फ मिलती है तता महीं पर स्नो एक्टिविटीज जैसे स्किंग, स्नो बाइकिंग आदी होती है इन तीन महिनों में फेज वन पर बर्फ नहीं मिलती है अन्य सभी महिनों में फेज वन तक ही जाना चाहिए क्योंकि सारी स्नो एक्टिविटीज फेज वन पर ही होती है फेस टूपर नहीं कुंगदूर अत्वा अपरवात में स्नो एक्टिविटीज करने के बाद आप गंडोला से वापस गुलमर्ग आ जाएं रात का खना आप अपनी होटल में ही खाएं तथा आराम करें क्योंकि आप स्नो एक्टिविटीज के बाद बहुत जादा ठक जाएंगे एक महतमन बाद गुलमर्ग अपनी स्नो एक्टिविटीज के लिए देश भर में फेमस है यदि आप अपरेल मई तथा जून में कश्मीर घुमने का प्लान बना रहे हैं तो आपको स्नो केवल गुलमर्ग में ही मिलेगा तता वह भी कुंगदूर अत्वा अपरवाथ में अन्य जगह पर बर्फ पहाड़ों पर रहती है जहां जाना संबव नहीं है केवल गुलमर्ग में ही आप गर्मियों में बर्फ को हाथ से चू सकते हैं च्छटे दिन आप गुलमर्ग से श्रीनगर के लिए प्रस्थान करें गुलमर्ग में आप होटल में ब्रेकफास्ट करने के बाद होटल से ही टेक्सी बुक करें गुलमर्ग से श्रीनगर की दूरी केवल 50 किलोमेटर है तता टेक्सी का किराया 1500 से 800 रुपे के बीच है तता गुलमर्ग से श्रीनगर पहुचने में 1.5 से 2 घंटे का समय लगता है श्रीनगर पहुचकर आप होटल बुक करें श्रीनगर में होटल का किराया कम होता है जो 1000 से 1500 रुपे के बीच होता है यदि आपने online hotel book कर रखिए तो आपका hotel booking का समय बचेगा शिनगर में hotel दो दिन के लिए book करें hotel में check-in करने के बाद आप taxi book कर सकते हैं या आटो रिक्षा से शिनगर local site scene कर सकते हैं यदि tulip garden खुला हो तो उसे अवश्च देखने चाहिएगा यह garden अप्रेल में केवल 20-25 दिन के लिए ही खुला रहता है क्योंकि tulip flower साल में केवल 20-25 दिन ही खिलते हैं इसके बाद आप शिनगर में चश्मेशाही, निशानद बाग तता शालिमार बाग घुम सकते हैं इन तीनों बागों को ही समिलत रूपसे मुगल गाडन्स कहा जाता है और ये तीनों बाग ढल जील के किनारे ही स्थित हैं इसके बाद आप शिनगर में ढल लेके किनारे स्थित किसी अच्छे रिस्टोरेन्ट में लंच कर सकते हैं लंच के बाद आप शंकराचाय टेमपल देखने जाएं लोटते समय आप शनेगर का हार्ट कहलाने वाला लाल चोक देखें तथा यदि आप शॉपिंग करना चाहें तो लाल चोक पर आप यह कर सकते हैं इस चोक पर कभी कभी शुकरवार के दिन पत्थर बाजी भी हो जाती है यदि ऐसी स्तिती हो तो आप लाल चोक को देखना इस्तागित भी कर सकते हैं बाकी पूरा कश्मीर परिटकों के लिए पूरी तरह सुरक्षित हैं इसके बाद आप डिनर करके रात में अपने होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थाथ साथवे दिन आप जल्दी ब्रिकफास्ट कर लें तता टेक्सी बुक करके सोनमर्ग के लिए निकलें सोनमर्ग श्रीनगर से 81 किलोमेटर दूर है तता सोनमर्ग पहुँचने में 3 घंटे का समय लगता है श्रीनगर से सोनमर्ग जाने तता वापस आने का टेक्सी का अधिक्तम किराया 25 रुपे होता है सोनमर्ग के लिए आप सुबह 8 बजे तक निकल जाएं ताकि आप सोनमर्ग 11 बजे तक पहुच जाएं सोनमर्ग को मिडोज ओफ गोल्ड अर्था सोने की घास वाली जगए कहते हैं सोनमर्ग में आप पोनी राइट का आनन्द उठाएं सोनमर्ग में ही आप लंच करें सोनमर्ग में घूमने के लिए 5-6 गंडे का समय काफी होता है आप सोनमर्ग से वापस श्रिनगर के लिए शाम को 4 बजे निकल जाएं ताकि आप अंधरा होने से पहले श्रिनगर वापस आ जाएं सोनमर्ग से श्रीनगर का रास्ता रात में बहुत जादा सेफ नहीं है यदि आप जादा घूमना चाहते हैं तो सुबह श्रीनगर के होटल से और जलती सोनमर्ग के लिए निकले सोनमर्ग से वापस आने के बाद रात का खाना आप श्रिनगर में अपनी होटल में खाएं अथवा आप डल लेक के किनारे इस्तित रिस्टोरेंट में भोजन करें रात में अपनी होटल में विश्राम करें अगले दिन अर्थात आठवे दिन सुबह का ब्रेकफास्ट करके आप होटल से चेक आउट करें तथा टेक्सी के द्वारा एरपोर्ट अथवा रिक्षा के द्वारा श्रिनगर बस स्टेंड पर आ जाएं होटल से एरपोर्ट वापस जाने का टेक्सी का किराया 700 रुपए होता है यदि आप फ्लाइट से दिल्ली या कहीं और जा रहे हैं तो एरपोर्ट पर अपने गंते विस्थान के लिए बोर्डिंग करें यदि आप बस से जा रहे हैं तो श्रिनगर से जम्मू के लिए बस का टिकेट ले ले तता वापस अपने घर की जर्नी इंजॉई करें अब हम आठ दिन की इस कश्मीर यात्रा के कुल खर्च पर बात करते हैं चार लोगों का दिली से श्रिनगर तता रिटरन श्रिनगर से दिली का फ्लाइट का किराया 20,000 रुपए चार लोगों का रोट दिन का होटल तता हाउसबूट का किराया 14,000 रुपए चार लोगों का आठ दिन का साइट सीन तथा एक्टिविटी का खर्च 10,000 रुपे चार लोगों का कश्मीर में आठ दिन का अधिक्तम कुल खर्च 12,000 रुपे इसे हम चार से भाग देते हैं तो प्रति वेप्ति अधिक्तम कुल खर्च 18,000 रुपे आता है इस प्रकार आप केवल 18,000 रुपे में शानदार तरीके से फ्लाइट को शामिल करते हुए कश्मीर गूम सकते हैं यदि अब फ्लाइट की जगे बस से कश्मीर आते हैं तो प्रतिविक्ति खर्च घटकर केवल 15,000 रुपे ही होगा यदि आप आनलाइन होटल बुक कर लेते हैं तो होटल का खर्च 14,000 रुपे से घटकर केवल 9,000 रुपे ही आएगा तो अब इंसार मत कीजिए जल्दी कश्मीर गूमने का प्लान बनाईए और अधिक जानकारी के लिए हमें मेसेच करें यदि आपको हमारी जानकारी सही तथा उपयोगी लगी हो तो हमारे चैनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा थैंक यू यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आये तो प्लीज हमारे चेनल एक्स्प्लोर इंडिया विद विकास को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तथा बेल आइकन भी दबाईएगा